आइए इस पाठ में जो कठिन शब्द हैं उनके शब्दार्थ जो पुस्तक में दिए हुए हैं वे देखते हैं। तो शब्दार्थाः मणिकार श्रेष्ठिनम, इसका तात्पर्य होता है मणि का व्यापारी। निष्क्रम्य, इसका तात्पर्य होता है निकलकर। निस धन क्रम धन ल्यप प्रत्यय से मिलकर बनता है निष्क्रम्य, और इसका तात्पर्य होता है निकल कर। उपसृत्य, उपसृत्य का तात्पर्य होता है पास जाकर या समीप जाकर। परिक्रामतः, परिक्रामतः का तात्पर्य होता है दोनों परिभ्रमण करते हैं। परिक्रामति, परिक्रामतः, परिक्रामंती, ऐसा इसका रूप चलता है। ये प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप है। लट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का यह रूप है परिक्रामतः, और इसका तात्पर्य होता है दोनों परिभ्रमण करते हैं। प्रचीयन्ते, इसका तात्पर्य होता है बढ़ते हैं। संव्यवहाराणाम, संव्यवहार कहते हैं व्यापार को, और संव्यवहाराणाम ये षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है और इसका तात्पर्य होता है व्यापारों का। आत्मगतम, आत्मगतम का तात्पर्य होता है मन ही मन या मन में। संकनीय, इसका तात्पर्य होता है शंका करने योग्य। अखंडिता अर्थात न खंडित या बाधा रहित। वाणिज्य, वाणिज्य का तात्पर्य होता है व्यापार। प्रीताभ्यः, प्रीताभ्यः, प्रीत कहते हैं प्रसन्न, प्रीताभ्यः मतलब प्रसन्न जनों के प्रति अर्थात प्रसन्न लोगों के प्रति। प्रतिप्रियम, प्र, प्रतिप्रियम कहा जाता है उपकार के बदले किया गया उपकार, या जिसको हम प्रतिकार भी कहते हैं। अर्थात यदि कोई हम पर उपकार करता है तो उसका प्रतिकार करना, अर्थात उसके उपकार के बदले हमारे द्वारा उनके लिए, उनकी भलाई के लिए जो कार्य किया जाता है, ये कहा जाता है प्रत्युपकार, प्रत्युपकार, या इसी कहा, कहा गया है प्रतिप्रियम। अपरिक्लेशः, परिक्लेशः कहा जाता है दुख को, और अपरिक्लेशः मतलब दुखों, दुख का अभाव या दुखों का अभाव। आज्ञापयतु, इसका तात्पर्य होता है आदेश दें। अर्थ संबंध, अर्थ का मतलब होता है धन, और अर्थ संबंध मतलब धन का संबंध, अर्थस्य संबंध इति अर्थ संबंध, षष्ठी तत्पुरुष संबंध, अर्थ संबंध, अर्थस्य संबंध, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है धन का संबंध।
परिक्लेश परिक्लेश का मतलब होता है दुख। प्रष्टव्याह, पूछने योग्य। अवगम्यते अवगम्यते इसका तात्पर्य होता है जाना जाता है। देखिए, अवगम्यते शब्द कैसे बना है? गम धातु है, अव जो है उपसर्ग है, गम धातु है, और य का यहाँ पर आगम हुआ है, और लट लकार आत्मनेपद प्रथम पुरुष एक वचन के प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से रूप बनता है अवगम्यते, जाना जाता है। अविरुद्ध वृत्ति, विरोध रहित स्वभाव वाला। पिधाय, पिधाय का तात्पर्य होता है बंद कर। पाठ में हमने देखा कर्णौ पिधाय, ये आया है तो दोनों कानों को बंद कर, तो पिधाय का तात्पर्य होता है बंद कर। राजा पथ्यकारिणः, तो राजा धन अपथ्य कारिणः अर्थात राजाओं का अहित करने वाले। अलिकम, अलिकम का तात्पर्य होता है झूठ। अलिकम का विलोम होता है सत्यम। अनार्येण, आर्य कहा जाता है सज्जन को और अनार्य कहा जाता है दुष्ट को। तो अनार्येण, अनार्य शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है दुष्ट के द्वारा। पौराणाम, पौर कहा जाता है नगर को और पौराणाम का तात्पर्य हुआ नगर के लोगों के। पौर शब्द षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है, तो इस तरह से इसका तात्पर्य हुआ नगर के लोगों के। अनार्येण दुष्ट के द्वारा। पौराणाम, पौर मतलब होता है नगर, पौराणाम का तात्पर्य होता है नगर के लोगों के। पौराणाम शब्द कैसे बनता है? पौर शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। इस तरह से इसका तात्पर्य होता है नगर के लोगों के। निक्षिप्य, इसका तात्पर्य होता है रखकर। व्रजंती जाते हैं। प्रच्छादनम छिपाना। अमात्य, अमात्य का तात्पर्य होता है मंत्री। असंतम न रहने वाले। देखिए असंतम शब्द कैसे बना है? अस धातु है, अक्ता प्रत्यय है और अ जो है इसमें उपसर्ग लगा है। यह नपुंसकलिंग का रूप दिया तो इसलिए इसका तात्पर्य हुआ असंतम, तो असंतम का तात्पर्य हुआ न रहने वाले।
बाढ़म बाढ़म का तात्पर्य होता है हाँ या ठीक है या उचित है। संवेदने संवेदने का तात्पर्य होता है संवेदना पर या समर्पण पर। जने जने का तात्पर्य होता है संसार में। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने यह जो पाठ है प्राणेभ्योपि प्रिय सुहृद, पाठ का जो शब्दार्थ थे, पाठ में जो दिए हुए हैं, इनको हमने समझा। और आइए अब इस पाठ के आधार पर कुछ अभ्यास के प्रश्न हैं, उन प्रश्नों को हल करते हैं। विभिन्न परीक्षाओं में तरह-तरह के अभ्यास प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ इस पाठ में जो अभ्यास प्रश्न दिए जा रहे हैं, ये एक नमूना मात्र हैं। परीक्षाओं में इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं या पाठ से भी विभिन्न प्रश्न बनाकर प्रश्न किए जा सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं अभ्यास। अभ्यास पहला, अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। प्रश्न जो दिए जाते हैं, आजकल विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्नों के जो निर्देश होते हैं वे भी संस्कृत में ही होते हैं। तो इन निर्देशों को आपको भली भांति समझना है कि क्या प्रश्न किया जा रहा है, इसको आप समझ पाएंगे तब दिए गए प्रश्नों के उत्तर भी आप भली भांति देने में समर्थ हो सकते हैं। तो यहाँ यह जो लिखा हुआ है अधोलिखिता अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत, अर्थात नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तराणि उत्तर संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा में लिखत माने लिखो। अर्थात यहाँ जो प्रश्न दिए गए हैं इन प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखना है। कभी-कभी आपकी मातृभाषा में या हिंदी में उत्तर लिखने के लिए भी कहा जा सकता है। इसलिए जो प्रश्न दिए जा रहे हैं इसको आपको समझना है, प्रश्न क्या पूछा गया है उसका उत्तर संस्कृत में क्या होगा और हिंदी में क्या होगा, ये दोनों आपको जानना चाहिए। पहला प्रश्न क, चंदन दासः कस्य गृहजनं स्वगृहे रक्षति स्म। चंदन दास किसके गृहजनम परिवारजन को स्वगृहे अपने घर में रक्षति स्म अर्थात रखा था। चंदन दास अपने घर में किसके गृहजनों को परिवारजनों को अपने घर में रखा था। तो पाठ आपने पढ़ा है, उत्तर क्या है? हाँ बिल्कुल सही। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, आपको प्रश्न की जो भाषा है उसी भाषा में उत्तर देना है। तो यह जो प्रश्न आप देख रहे हैं चंदन दासः कस्य, तो कस्य यह जो प्रश्नवाचक शब्द है इसके स्थान पे उत्तरवाचक शब्द को आप रख दीजिए और पूरा जस का तस लिख दीजिए, हो गया आपका उत्तर।
तो यहाँ उत्तर शब्द क्या है? अमात्य राक्षसस्य। तो कस्य के जगह में आपको रखना है क्या? अमात्य राक्षसस्य। तो चंदन दास अमात्य राक्षसस्य गृहजनम स्वगृहे रक्षति स्म। हो गया उत्तर। चंदन दास अमात्य राक्षस के परिवारजनों को अपने घर में रखा था। हो गया हिंदी अर्थ। चलिए आगे बढ़ते हैं। ख। तृणानाम केन सह विरोध नास्ति। हिंदी अर्थ क्या होगा इसका? तृणानाम अर्थात घासों का, केन सह किसके साथ, विरोध विरोध नास्ति नहीं है, अर्थात घास का किसके साथ विरोध नहीं है। उत्तर क्या होगा? केन के स्थान पर देखिए घास और अग्नि की बातें कही गई थी, तो अग्नि शब्द में तृतीय विभक्ति लगा दीजिए, हो जाएगा उत्तर। तृणानाम अग्निना सह विरोध नास्ति, घास का अग्नि से विरोध नहीं है या घास का अग्नि से विरोध नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि दोनों का यदि विरोध होगा, दोनों आपस में टकराएंगे तो घास जो है वो क्या हो जाएगा? वह नष्ट हो जाएगा, वह भस्मीभूत हो जाएगा। इसलिए अगला प्रश्न ग। कह चंदन दास द्रष्टुमिच्छति। कौन चंदन दास को देखने की इच्छा करता है? तो चंदन दास से कौन मिलना चाहता था? चाणक्य। चाणक्य बिल्कुल सही है। तो कह के स्थान पर आपको उत्तरवाचक शब्द चाणक्य रख दीजिए, उत्तर हो जाएगा आपका। तो कह चंदन दासम द्रष्टुमिच्छति, तो चाणक्य चंदन दासम द्रष्टुमिच्छति। चाणक्य चंदन दास से मिलना चाहता था या चाणक्य चंदन दास को देखना चाहता है। अगला प्रश्न है घ। पाठे अस्मिन् चंदन दासस्य तुलना केन सह कृता। पाठे अस्मिन् इस पाठ में चंदन दासस्य चंदन दास की तुलना केन सह कृता, चंदन दास की तुलना किसके साथ की गई है, अर्थात चंदन दास को किसके समान बताया गया है? हाँ, हमने अंतिम श्लोक में पढ़ा था इसको, किसके साथ? राजा शिवी के साथ, बिल्कुल सही। तो उत्तर लिखेंगे, राजा सिविना सह चंदन दासस्य तुलना अस्मिन् पाठे कृता, ऐसा लिख सकते हैं। या प्रश्न की भाषा में उत्तर लिखें, पाठे अस्मिन् चंदन दासस्य तुलना राजा सिविना सह कृता, अर्थात इस पाठ में चंदन दास की तुलना राजा सिवी से किया गया है। अगला प्रश्न ङ, प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः प्रतिप्रियं के इच्छन्ति। किए गए उपकार के बदले प्रतिकार की इच्छा कौन करते हैं? तो उत्तर क्या होगा? राजानः। तो के के स्थान पर आपको लिखना है क्या? राजानः। तो प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः प्रतिप्रियं राजानः इच्छन्ति, अर्थात किए गए उपकार के बदले प्रतिकार की इच्छा राजा करते हैं, ऐसा लिख दीजिए, हो गया उत्तर। अगला प्रश्न च, कस्य प्रसादेन चंदन दासस्य वणिज्या अखंडिता। किसकी प्रसन्नता से चंदन दास का व्यापार अखंडित था या बाधा रहित था? किसके प्रसाद से? तो आर्यस्य या राज्ञः या चाणक्यस्य। ये उत्तर आपको लिखना है आपको। तो लिख सकते हैं आर्यस्य प्रसादेन चंदन दासस्य वणिज्या अखंडिता, अर्थात आर्य के प्रसन्नता से चंदन दास का व्यापार बाधा रहित था, ऐसा लिख दीजिए, हो गया उत्तर। तो यहाँ पर आप आर्य से भी लिख सकते हैं, राज्ञः भी लिख सकते हैं, चाणक्य से चाणक्य से लिख सकते हैं, चंद्रगुप्त से चंद्रगुप्त से भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर कस्य जो शब्द है इसके स्थान पर आप इन पदों का भी प्रयोग करते हुए इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, पाठ पर आधारित जो प्रश्न पूछे जाते हैं वे तरह-तरह के प्रश्न होते हैं। जैसे इस तरह का भी प्रश्न पूछा जा सकता है, कहा जा सकता है, अगला प्रश्न हमारा अगला अभ्यास है, स्थूलाक्षर पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत।
अर्थात स्थूल या मोटे अक्षर में पर आधार मोटे अक्षर पर आधारित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करो। अर्थात यहाँ वाक्य आपको दिया जाएगा। जैसे आपका वाक्य देखिए, सिविना विना इदम दुष्कर्म कार्यम कह कुर्यात। यह वाक्य है। इस वाक्य में आप देखें तो सिविना यह शब्द जो है कैसा है, यह स्थूल है, मोटे अक्षरों में लिखा गया है, मोटे और काले अक्षर में लिखा गया है। तो यह पद जो है, इस पद के आधार पर यह जो वाक्य दिया गया है, इसको आपको क्या करना है, इसको आपको प्रश्नवाचक वाक्य बनाना है, प्रश्न सूचक वाक्य बनाना है। किसके आधार पर? जो मोटे अक्षर में जो इस वाक्य में मोटे अक्षरों में जो शब्द लिखा गया है उसके आधार पर प्रश्न बनाना है। तो मोटे अक्षर में लिखा गया शब्द है सिविना। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा वाक्य आपको पढ़ना होगा, वाक्य के अर्थ को समझेंगे, तब उसके आधार पर हम प्रश्न बना सकते हैं। तो आइए एक बार पुनः वाक्य को देखते हैं। क सिविना विना इदम दुष्कर्म कार्यम कह कुर्यात। सिवी के बिना इस कार्य को कौन कर सकता है या किसके द्वारा किया जाना चाहिए, ये है। अब इसका उत्तर क्या होगा, तो आपको यह देखना होगा कि जो मोटे अक्षर में जो शब्द लिखे गए हैं उसमें विभक्ति कौन सी लगी है, वचन कौन सा प्रयोग हुआ है, इसको आप भली भांति देखें और उस पर आधारित फिर किम, यह जो शब्द है, जो प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द है, इसके जो विभिन्न तीनों लिंगों में विभिन्न रूप होते हैं, तो जिस शब्द में वाक्य के जिस शब्द को ऐसा स्थूल किया गया है, मोटे अक्षरों में लिखा गया है, उस शब्द का लिंग पहचानिए, उसका वचन पहचानिए और उसकी विभक्ति पहचानिए। वो जिस पुरुष का होगा, जिस वचन का होगा और जिस विभक्ति का होगा, उसी लिंग, वचन और विभक्ति के अनुसार किम शब्द का रूप बनाकर वहां स्थापित कर दीजिए। तो इस तरह से आप इसका उत्तर देने में समर्थ होंगे। तो यहाँ वाक्य जो दिया है, सिविना विना इदम दुष्कर्म कार्यम कह कुर्यात। तो यहाँ सिविना यह जो शब्द दिया है, सिवी इसका मूल शब्द है और सिवी पुल्लिंग शब्द है। इसमें तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है, तो इसलिए किम शब्द पुल्लिंग तृतीय विभक्ति एक वचन का जो रूप किम शब्द का बनता है वो यहाँ सिविना के स्थान पर स्थापित कर दीजिए। तो किम शब्द पुल्लिंग में तृतीय विभक्ति एक वचन में रूप होता है केन। तो केन विना इदम दुष्करम कार्यम कह कुर्यात, ऐसा लिख दीजिए, हो गया उत्तर। और साथ ही जब हम प्रश्न बना रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा, आपको जो अंत में, वाक्य के अंत में जो पूर्ण विराम लगा हुआ है, इसको आपको प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है। तो ऐसा करेंगे तब आपका उत्तर सही होगा। तो ऐसा कर दीजिए, हो गया। तो केन विना इदम दुष्करम कार्यम कह कुर्यात और प्रश्नवाचक चिन्ह हो गया। आगे बढ़ते हैं। ख प्रश्न है, प्राणेभ्योपि प्रियः सुहृत। और यहां पर सुहृत जो लिखा है इसको क्या किया गया है, इसको मोटे अक्षरों में लिखा गया है, स्थूल अक्षरों में लिखा गया है, अर्थात इसके स्थान पर हमको प्रश्नवाचक शब्द स्थापित करना है। तो सुहृत यह प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है, तो पुल्लिंग का रूप है। तो इस तरह से यहां पर आपको किम शब्द का पुल्लिंग में प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप सुहृत के स्थान पर स्थापित कर देना है। तो रूप क्या हो जाएगा, किम का प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप क्या होता है, कह कौ के, तो कह, तो प्राणेभ्योपि प्रियः सुहृत के स्थान पर लिख देंगे कह, और क्या कर देंगे, वहां प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, ऐसे हो गया। तो इस तरह से हम जो स्थूल अक्षर पर आधारित जो पद हैं उनके आधार पर जो प्रश्न निर्माण हमको करना है तो ऐसा हम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्यस्य प्रसादेन में वणिज्या अखंडिता। तो आर्यस्य यह स्थूल पद है, इसके स्थान पर हमको क्या करना पड़ेगा, आर्यस्य आर्य शब्द है और यह षष्ठी विभक्ति एक वचन का है, तो आर्यस्य के स्थान पर आप कस्य कर दीजिए और बाकी चीजों को लिख दीजिए, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, तो हो गया उत्तर आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। घ प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः राजानः प्रतिप्रियमिच्छन्ति। यहां इस वाक्य में राजानः यह पद जो है मोटे अक्षर में लिखा गया है या स्थूल अक्षरों में लिखा गया है, तो इसके स्थान पर हमको प्रश्नवाचक शब्द लेना है। तो राजानः, राजा राजानौ राजानः, प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। तो किम शब्द पुल्लिंग का रूप, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप आप ले लीजिए, तो क्या हो जाएगा, कह कौ के, तो प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः के प्रति प्रियमिच्छन्ति और प्रश्नवाचक चिन्ह कर दीजिए, हो गया उत्तर।
आगे। अंग। तृणानाम अग्निना सह विरोधो भवति। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ तृणानाम यह जो शब्द है, यह मोटे अक्षरों में लिखा गया है। तो इसलिए अच्छा तृणानाम जो है, तृण शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। तो तृण शब्द तो किम शब्द का षष्ठी विभक्ति बहुवचन का आपको रूप लेना किसका? ये तृण शब्द है, नपुंसकलिंग का शब्द है। तो नपुंसकलिंग और पुल्लिंग दोनों षष्ठी विभक्ति में, प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति में अंतर होता है पुल्लिंग और नपुंसकलिंग में। लेकिन शेष रूप जो होते हैं, तृतीया से लेकर के सप्तमी तक के, ये सभी एक समान होते हैं। तो इसलिए किम शब्द, नपुंसकलिंग, षष्ठी विभक्ति, बहुवचन का रूप तो क्या हो जाएगा? केसाम। कस्य कयोह केसाम। तो तृणानाम के स्थान पर रख देंगे क्या? केसाम। तो केसाम अग्निना सह विरोधो भवति और प्रश्नवाचक चिन्ह। तो ऐसा कर दीजिए, हो गया उत्तर। तो इस तरह से आप विभिन्न वाक्यों में जो स्थूल पद दिए जाएँगे उनके आधार पर निश्चित रूप से ऐसा प्रश्नवाचक वाक्य बनाने में आप समर्थ हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है निर्देशानुदा, निर्देशानुसारम संधि, संधिम वा संधि विच्छेदम कुरुत। अर्थात दिए गए निर्देश के अनुसार हमें संधि या संधि विच्छेद करना है। हमको यदि संधि विच्छेद का रूप दिया है तो उसको संधि करना है, और संधि पद दिया है तो संधि विच्छेद करना है। क, यथा यथा का मतलब होता है जैसे। उदाहरण एक दिया, कह धन अपि इति कोपि। आप बीच में जो देख रहे हैं को के बाद में जो एस जैसा दिखाई दे रहा है, अंग्रेजी के एस अक्षर जैसा दिखाई दे रहा है, इसको संस्कृत में कहा जाता है अवग्रह। तो कोपि, और ये अवग्रह है, इसका रूप जो होता है, इसका तात्पर्य होता है कि वहां पर अ छुपा हुआ है, इसको बताने के लिए अवग्रह का चिन्ह लगाया जाता है। तो कह धन अपि कोपि। इसी तरह से प्राणेभ्यः धन अपि, ये क्या होगा? तो जैसे कह धन अपि कोपि बनता है, ऐसे ही प्राणेभ्यः धन अपि इति क्या हो जाएगा? प्राणेभ्योपि। प्राणेभ्यो, फिर अवग्रह लगा दीजिए और पी लिख दीजिए, हो गया प्राणेभ्योपि। इसी तरह से अभी तो ये हुआ क्या कि जो संधि विच्छेद का रूप दिया था इसको हमने संधि पद किया, और अब क्या किए कि इसके साथ में योग होगा किसका? अस्मि का, तब बनेगा सज्जोस्मि।
तो सज्जोस्मी शब्द जो है, इसमें अस्मि जो है, इसको तो दिया हुआ है। अब ये अस्मि का किसके साथ योग होगा तब सज्जोस्मी बनेगा, ये पूछा जा रहा है। तो सज्जः धन अस्मि इति सज्जोस्मि, ऐसा कर दीजिए, हो गया। अब अगला प्रश्न, आत्मनः धन, अब यहां पर रिक्त स्थान है, फिर क्या बनेगा? आत्मना के साथ में हम किसका योग करें तब आत्मनोधिकार सदृशम यह शब्द बनेगा। तो आत्मना ये दिया हुआ है, तो आत्मनोधिकार सदृशम इस पद को आप देखते हैं, तब आप वहां देखें तो अवग्रह जो लिखा हुआ है और ओ की मात्रा और अवग्रह लगा है, तो आत्मनः यहाँ ओ की मात्रा को क्या कर दिया गया, ये विसर्ग बन गया, और वो अवग्रह जो है क्या है, वो है वह अकरूप है। तो अधिकार सदृशम, आत्मनः धन अधिकार सदृशम इति आत्मनोधिकार सदृशम हो गया। बस यही करना है। ख, अब भिन्न प्रकार से बताया गया, यहां एक उदाहरण दिया गया। अभी हम जो उदाहरण देख रहे थे क के अंतर्गत, ये सभी विसर्ग संधि के नियम के अंतर्गत हैं। और अब सत धन चित इति सच्चित, यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। और जैसे सत धन चित बराबर सच्चित बनता है, इसी तरह से सरत धन चंद्र, ये मिलकर क्या बनेगा? तो देखिए यहाँ सत धन चित कहते हैं तो त को च बन गया है। तो इसी तरह से सरत कहते हैं तो यहाँ भी त है और त के आगे च आया है, तो त के आगे च आने पर त को च हो गया किसमें, सत धन चित में। तो इसी तरह से सरत धन चंद्र कहेंगे तो सरत के त को क्या हो जाएगा, च हो जाएगा, और इस तरह से फिर क्या बनेगा, सरत चंद्र। लिख दीजिए, हो गया। ऐसे ही कदाचित धन च दोनों का योग करें तो कदाचित का त जो है वो च के साथ जब योग होगा तो त जो है क्या हो जाता है, वो च में परिवर्तित हो जाएगा, और इस तरह से रूप बनेगा कदाचित।